राकी सावंथ आए दिन कुछ न कुछ करके मीडिया में अक्सर बनी रहती हैं दीपत कलाल के साथ कभी उनका ड्रामा चलता है और हाल ही में राकी सावंथ अपना नया आइटम सॉंग चपन शूरी भी लॉंच किया था राकी ने अपने इस नय म्यूजिक वीडियो का जो सूर से प्रमोशन किया था राकी ने अपने इस्टाग्राम अकाउंट पर इस गाने से जुड़े फैंस की वीडियो लगातार पोस्ट कर रही है इसी बीच राखी ने अपने फैंस को एक और खबर दी है जिन से उनके फैंस चौक गए हैं जी आँ राखी ने अपने सोशल मीडिया पर एक वीडियो पोस्ट किया है वीडियो में राखी ये बता रही है कि वो बिग बॉस तेरा में नजर आने वाली है राखी ने कहा कि मैंने अपने फैंस पर सभी के लिए एक अच्छी खबर है थैंक्यू सल्मान खान एक गुड न्यूस मैं आपको बता रही हूँ कि मैं मेरे चपंचूरी सौंग पर बिग बॉस में ओपनिंग एक्ट कर रही हूँ इससे बढ़कर कोई न्यूस हो ही नहीं सकती थैंक्यू सल्मान मुझे सपोर्ट करने के लिए थैंक्यू बिग बॉस थैंक्यू कलर्स टीवी जी हाँ राखी अपने वीडियो में यही बाते कहती हुई नजर आ रही है राखी ने आगे कहा कि सभी को बहुत शुक्रिया मैं अपना 56ूरी सौंग सल्मान खान के साथ परफॉर्म कर रही हूँ पिछले कितने सीजन में मैंने सल्मान खान के साथ परफॉर्म किया है मैंने आज ही मैसेज किया सल्मान खान और कलर्स को और वो इस बात से सहमत है मैं जौल ही रिहसल शुरू कर दूंगी और मेरे गाने को हिट होने से कोई नहीं रोक सकता अब राखी को यह ओफर्स सच में मिला है या सिर्फ ही उनका publicity stunt है ये तो आने वाले दिनों में ही पता चलेगा हलाकि उनके फैंस इस बात का बेसमरी से इंतिजार कर रहे है राखी 2006 में बिग बॉस के पहले सीजन का हिस्सा रह चुकी है इस शो में उन्हें वाइल कार्ड एंट्री दी गई थी लेकिन उनका सफर महस चालिस दिन का ही रहा था अब देखना यह है कि राखी को बिग बॉस मेमो का मिला है या नहीं इसके अलावर राखी अपने रेवलिंग ड्रेस को लेकर भी काफी ट्रोल हो रही है अपने गाने के प्रमोशन के दौरान राखी ने जो ड्रेस पहनी थी वह काफी ही रेवलिंग थी इस वज़े से उन्हें काफी लोगों द्वारा ट्रोल किया जा रहा है इसी के जलते राखी का एक और वीडियो वाइरल हो रहा है उस वीडियो में राखी फूट फूट का रोती हुई नजर आ रही है और ये कह रही है कि जिस दिसाइनर ने मुझे वो कॉस्ट्यूम दिया था मुझे पता नहीं था कि वो इतना रेविलिंग होगा मैं उस कॉस्ट्यूम की बज़े से परिशानी का सामना कर रही हूँ मुझे नहीं पता था कि इतनी सारी लाइट्स मेरी कोस्टियूम पर होगी राखी ने कहा कि मुझे नहीं पता था कि मेरी बॉड़ी दिक जाएगी मैं ऐसा कभी भी नहीं करना चाहती थी मैं बहुत दुखी हूँ लोग मुझे ट्रोल कर रहे हैं मेरे बारे में गंदी गंदी बाते बोल रहे हैं मैंने अपने आदमी पर भरोसा नहीं किया मुझे लगता है मेरी जिन्दगी खत्म हो चुकी है हाल ही में राकी सावंत अपनी शादी को लेकर जबजस्त चर्चा में बनी हुई है और राकी सावंत ने एक खुलासा करते हुए कहा था कि मेरे पती रितेश अमेरिकी प्रेसिडंट डोनाल्ड ट्रम्प के साथ काम करते हैं रितेश डोनाल्ड ट्रम्प की तीम का एक एहम हिस्सा है कुछ भी हो राकी इन दिनों सोशल मीडिया पर काफी चाई हुई है यह वीडियो पोस्ट किया है जिसमें वो बिग बॉस में हिस्सा लेने वाली है यह कहती हुई नजर आ रही है यह कबर कितने हिस्सा अच है यह तो आने वाले दिन में ही पता चलेगा सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस बेल आइकन फोर मोर अपडेट्स